नमस्कार, Shiv Shakti reiki healing center में आप सभी का स्वागत है। और आज मेरे वीडियो का विषय है पितृ हीलिंग कैसे करें। जिस प्रकार हम अपनी हीलिंग करते हैं, दूसरों की हीलिंग करते हैं, इसी प्रकार हम अपने पितरों की भी हीलिंग करते हैं। रेकी हीलिंग में पितरों की हीलिंग करना भी सिखाया जाता है। तो आइए जानते हैं कैसे हम पितृ हीलिंग करें। आप इसके लिए एक शांत जगह का चुनाव करें, बिल्कुल शांति से बैठ जाएं और डिस्टर्ब करने वाली सारी चीज़ों को बंद कर दें। आप जितना शांत होकर बैठेंगे उतनी ही जल्दी, उतनी ही अच्छी आप हीलिंग कर पाएंगे। अपने दिमाग से सारी नकारात्मक चीज़ों को बाहर निकाल दें और फिर तीन बार लंबी गहरी सांस अंदर लें और धीरे धीरे आराम से छोड़ें। सांसों के माध्यम से ही अपने आप को बिल्कुल खाली कर लें। सारे भाव, सारे विचार, सारी नकारात्मक ऊर्जाएं सब बाहर निकाल दें। जब आपको लगे कि आप अंदर से बिल्कुल खाली हो गए हैं, कोई अप्रिय भाव नहीं है, तो, तो फिर अपनी सांस को जीरो पर करें और एकदम रिलैक्स होके बैठ जाएं। और फिर तीन बार लंबे गहरे ओम का उच्चारण करें और आप महसूस करें कि ओम की ऊर्जा आपके ऊपर प्रवाहित हो रही है और आपके अंदर की सारी नकारात्मक ऊर्जा बाहर जा रही है। अब इसके बाद अपने ईश्वर, अपने गुरु, अपने इष्ट और जिसमें भी आपका विश्वास हो उनसे प्रार्थना करें कि वो इस हीलिंग सेशन में आपका साथ दें, आपको सपोर्ट करें और आपको गाइड करें।
इस प्रकार आप अपने भाव से उनसे प्रार्थना कर लें। आप जितने अच्छे भाव से प्रार्थना करेंगे, उतनी ही अच्छी एनर्जी आपके ऊपर प्रवाहित होगी। क्योंकि जब भी हम रेकी का नाम लेते हैं तो फिर पहले अपने गुरु को, अपने इष्ट को और डॉक्टर मिकाओ उसुई रेकी गुरु उनसे ज़रूर प्रार्थना करते हैं, तभी एनर्जी हमारे ऊपर प्रवाहित होती है। अब आप ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा से प्रार्थना करें कि हे दिव्य ऊर्जा, हे डिवाइन पावर, मैं ये जो हीलिंग कर रही हूँ, इसके लिए ये ऊर्जा मुझे प्रदान करो। और फिर इसके बाद ब्रह्मांड से दिव्य ऊर्जा को अपने ऊपर आता हुआ देखें। पूरा फोकस ब्रह्मांड की तरफ ले जाएं और वहाँ से दिव्य ऊर्जा को अपने ऊपर आता हुआ देखें और आपके क्राउन चक्र से आपके अंदर प्रवाहित हो रही है। आपके शरीर से के एक एक चक्र में ऊर्जा जा रही है और धीरे धीरे ये ऊर्जा आपके सातों चक्र से होते हुए पैरों के द्वारा तलवों से ज़मीन के अंदर चली गई है। और फिर आप अपनी कल्पना शक्ति का पूरा प्रयोग करें और देखें कि ज़मीन के अंदर से एक वाइट लाइट, पॉजिटिव एनर्जी आपके तलवों के द्वारा आपके शरीर के अंदर प्रवेश कर रही है और ये ऊर्जा धीरे धीरे आपके शरीर में फैलती जा रही है। आपके सातों चक्र को चार्ज करके क्राउन चक्र से ऊपर ब्रह्मांड की तरफ चली गई है और फिर अब आपके चारों तरफ एक शील्ड बन गई है, उसमें आप बिल्कुल सुरक्षित हैं। कोई भी हीलिंग करने से पहले अपने आभा मंडल को और अपनी बॉडी को बिल्कुल सुरक्षित कर लें। महसूस करें आपका आभा मंडल एकदम साफ चमकदार है और उसके अंदर आप बिल्कुल सुरक्षित बैठे हैं।
अब आप पूर्ण रूप से एनर्जी में भरे हुए और हीलिंग करने के लिए तैयार हैं। आप पूरे प्रोसेस से हीलिंग करें, तभी कोई भी हीलिंग कामयाब होती है। अब आप सिंबल नंबर तीन से अपना कनेक्शन ब्रह्मांड से बनाइए और आह्वान कीजिए अपने पितरों का और अपनी और आपके जो भी पितृ हैं, अगर आपको नाम याद है तो नाम से आह्वान कीजिए और नहीं तो आप ऐसे ही सारे पितरों का आह्वान कीजिए। महसूस कीजिए आपके जो भी पितृ हैं, वो सब आपके सामने बैठे हैं और ब्रह्मांड से दिव्य ऊर्जा, वाइट लाइट उन सब के ऊपर जा रही है और वो लोग दिव्य ऊर्जा के बीच में बैठे हैं। वो लाइट सबको चार्ज कर रही है, हील कर रही है और प्रार्थना भी करते जाएँ कि किसी अभाव के कारण, किसी भी कार्मिक के कारण जो कोई भी इनके जीवन में अभाव है, उससे इन सबको मुक्त करो मुक्त करो मुक्त करो। और आप प्रार्थना करते जाएँ कि मेरे और मेरे परिवार के द्वारा अगर कोई भी गलत बात या कोई निगेटिव एनर्जी आप तक पहुँची है तो उन सब के लिए क्षमा मांग लें। और अगर उनकी भी किसी बात से आपके अंदर दुख है, चिंता है, आप अपने मन में रखे हैं तो उन, वो भी बात को निकाल दें और उसके लिए भी क्षमा मांगें और उस लाइट से उन सबको दिव्य प्रकाश में देखें।
उनसे अपने लिए प्रार्थना करें कि वो आपको ब्लेसिंग दें और महसूस करें इस डिवाइन लाइट ने उनके सारे बंधनों को काट दिया है और वो अपने सारे कर्म बंधन से मुक्त हो गए हैं और बहुत खुश और शांत होके प्रेम और प्रकाश से भरे हुए अपने पितृलोक में जा रहे हैं। इस प्रकार आप उन्हें हीलिंग करें और उनसे प्रार्थना भी करते जाएँ कि जो भी जाने अनजाने में मुझसे और मेरे परिवार से भूल हुई है, उन सब के लिए मुझे माफ़ कर दो।
और उस लाइट से उन सबको दिव्य प्रकाश में देखें और महसूस करें कि आपके जो भी पितृ थे वो एकदम खुश हैं, शांत हैं और आपके परिवार को अपना आशीर्वाद दे रहे हैं। बहुत ही शांति के साथ और बहुत ही कृतज्ञता, अच्छे भाव के साथ उन्हें पाँच मिनट हीलिंग दें। इस ऊर्जा को उनके चारों तरफ फैलता हुआ महसूस करें। धीरे धीरे महसूस करते जाएं। जो भी आपके पितृ थे वो सब आपकी आंखों से ओझल हो रहे हैं। इस दिव्य ऊर्जा के प्रेम और प्रकाश की लाइट में विलीन हो गए हैं और वो सब ऊर्जा ब्रह्मांड में चली गई है और वो लोग अपने सारे कम कर्म बंधनों से मुक्त हो गए हैं और बहुत खुश होकर आपको और आपके परिवार को आशीर्वाद दे रहे हैं। उनका आशीर्वाद हमेशा आपके साथ है। इस भाव को महसूस करें और बहुत कृतज्ञता से उन्हें प्रणाम करें और बहुत शांति से, अच्छे मन से उन्हें हीलिंग दें और मन में भाव लाएं कि जो भी मैंने हीलिंग की है, ये पूरी हीलिंग, इसकी पूरी एनर्जी हमारे पितरों के पास पहुंच गई है और वो लोग बहुत खुश हैं। फिर आप धीरे धीरे एकदम शांत हो जाएं, लंबी गहरी सांस लें और वापस अपनी चेतना को अपने हार्ट चक्र के सामने ले आएं। अपने दोनों हाथ जोड़ें, अपने ईश्वर, अपने गुरु और जिनसे भी आपने प्रार्थना की थी उन सभी का धन्यवाद कर दें और ब्रह्मांड की ऊर्जाएं का धन्यवाद करें, रेकी ऊर्जा का धन्यवाद करें और, और फिर अपने दोनों हाथों को क्रॉस करें और नाभि चक्र से तीन बार कट कट करें और सभी से अपना कनेक्शन काट दें और फिर आराम से धीरे धीरे अपनी आंखें खोल दें।
और एकदम रिलैक्स हो जाएं।